नमस्कार, हम लोग बात कर रहे थे पुर्तगालियों के भारत आगमन की। अपने साथ वो सिर्फ नकारात्मक पहलुओं को ही लेकर नहीं आए, कुछ सकारात्मक चीजें भी थीं जो उन्होंने हमें उपहार दी। आइए उन सभी सकारात्मक बातों पर चर्चा करने की कोशिश करते हैं, एक एक करके उनको समझने का प्रयास करते हैं। पुर्तगालियों की भारत को देन, सबसे पहले भारत का जापान के साथ व्यापार स्थापित करने का श्रेय पुर्तगालियों को ही दिया जाता है। चांदी और तांबे की प्राप्ति पुर्तगाली आरंभ में जापान से किया करते थे। शुरुआत की, उसके बाद इन्होंने शुरुआत की, उसके बाद एक सिलसिला चल पड़ा व्यापारिक संबंध स्थापित होने के बाद व्यापार करने की दिशा में। दूसरी बात, भारत में प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत करने का श्रेय, भारत में प्रिंटिंग प्रेस शुरू करने का श्रेय पुर्तगालियों को ही जाता है। उससे पहले कागज नहीं बना करते। तो भारत में यह सबसे बड़ी बात है कि पुर्तगालियों ने सबसे अच्छा काम यही किया, प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत कर डाली। मध्य अमेरिका से पुर्तगालियों ने तंबाकू, आलू और मक्का के बीज यहाँ पर लाकर रोपे और इनको प्रमुख खाद्यान्न का दर्जा दिया। मक्का, मध्य अमेरिका से मक्का, तंबाकू और मक्का, तंबाकू और आलू भारत लाने का श्रेय पुर्तगालियों को दिया जाता है। इतना ही नहीं, शकरकंद, संतरा, काजू, बादाम, मूंगफली, लीची इत्यादि को विभिन्न देशों से भारत में लाने का श्रेय पुर्तगालियों को ही दिया जाता है। भले इस पुर्तगालियों ने यहाँ धार्मिक परिवर्तन करने की कोशिश की, भले पुर्तगालियों ने यहाँ के व्यापार में हस्तक्षेप किया, भले पुर्तगालियों ने यहाँ के व्यापार पर एकाधिकार करने के लिए यहाँ राजनीतिक हस्तक्षेप की शुरुआत की, लेकिन इसके साथ-साथ हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि पुर्तगालियों ने हमें वह दिया जिसकी प्रशंसा हमें करनी चाहिए। पुर्तगालियों ने हमें कई चीज़ों से अवगत कराया, जैसे तंबाकू, आलू, मक्का, शकरकंद, अनानास, संतरा, काजू, बादाम, मूंगफली, लीची, आलू, प्रिंटिंग प्रेस इत्यादि। तो कहीं न कहीं ये उनकी सकारात्मक देन थी, जिसका प्रयोग आज हम लोग व्यापक रूप से कर रहे हैं। और यहीं पर पुर्तगालियों के भारत आगमन, उनकी शासन की प्रणाली, उनकी एकाधिकार और उनके पतन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले कारकों का महत्व और पुर्तगालियों की भारत को विभिन्न चीज़ों की देन इत्यादि पर हम लोग चर्चा कर चुके हैं और इसी के साथ यह अध्याय भी समाप्त हुआ। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार डच आते हैं और एक उसके बाद किस प्रकार अंग्रेज़ आते हैं और अंग्रेज़ किस प्रकार एक विशाल साम्राज्य की स्थापना करते हैं, जहाँ पर व्यापार तो शुरुआती उद्देश्य था, लेकिन बाद में राजनीतिक उद्देश्य बन गया और उन्नीस तक यह प्रक्रिया चलती रह गई। उन सभी बातों पर एक एक करके हम लोग प्रकाश डालेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।